Hey guys, welcome back to another video of AKG BHAAIISAHAB। कल चैंपियंस लीग की रात काफ़ी बेहतरीन थी कई सारे टीम्स के लिए और सभी बड़े टीम्स ने जो है वो गेम निकाल लिया। अगर मैं बात कर लूँ भाई साहब Mancity vs Sevilla की, Mancity जीत गई, psg vs Juventus PSG जीत गई and Real Madrid Celtics Real Madrid जीत गई। तो काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट सभी जो है वो फैंस के लिए। और ये जो बड़ी बड़ी टीम्स हैं जिनसे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो अपने ग्रुप में जो है वो क्वालिफाई हो जाएंगे, उन लोग जो है वो पहली गेम के बाद टॉप ऑफ the table बैठ चुके हैं। But there are some things which you need to talk about कल के जो है वो मैच डे के बारे में। सबसे पहले I will be talking about of those games जो मैंने देखे हैं। मैंने पीएसजी और यूवेंटस का मैच जो है वो थोड़ा सा देखा क्योंकि यार I am really sorry, कल वॉच अलॉन्ग का पूरा प्लान था, even I got the thumbnail ready, but भाई साहब कुछ इमरजेंसी काम आ गया and I was not able to do that. Moreover यार, uh, लेकिन आज आज जो है वो बार्सिलोना वर्सेस अपना जो विक्टोरिया का मैच है उसका वॉच अलॉन्ग होने वाला है, है ना। और uh, कूले फ्रॉम इंडिया जो है वो हमको ज्वाइन करेंगे to watch that match live, तो ज़रूर आना भाई साहब, बहुत मज़ा आएगा। And let's talk about the games. So obviously यार सबसे पहला psg vs Juventus and जो एक बड़ा हेडलाइन बन के निकल के आ रहा है और वो है क्या एम्बाप्पे जो है वो सेल्फिश हैं, क्योंकि हमने देखा कल एक ऐसा चांस था जहाँ पे पीएसजी जो है वो टू नील अप थी and there was this clear chance of Mbappe giving pass to the भाई साहब नेमार, लेकिन यहाँ पे एम्बाप्पे ने फिर से शॉट लिया और नेमार को जो है वो पास नहीं किया। और on the other hand if you talk about the goals, पहला गोल भाई साहब एम्बाप्पे की तरफ से आता है, बट that गोल मैं तो कहूँगा भाई it was all Neymar. क्या ही असिस्ट दिया भैया नेमार ने एम्बाप्पे को एंड जो है वो गोल हुआ। सेकंड गोल भी एम्बाप्पे की तरफ से आता है। The guy is just empathic and he knows भाई साहब how to finish and he did that using his pace and shit. So obviously वहाँ पे दो गोल से पीएसजी जो है वो अप हो जाती है। फिर एक गोल यूवेंटस का भी आ जाता है, जिस मतलब जो अटैक उन्होंने खोया था एम्बाप्पे ने पास नहीं दिया नेमार को, और फिर वहाँ बिल्डअप होता है अटैक और जो है वो यूवेंटस जाकर के गोल मार देती है। लेकिन बस अब बात वही आ जाती है क्या Mbappe Selfish है, तो मैं फिर से वही कहूँगा यार this guy is थोड़ा सा बुद्धू, being very honest. Like we have seen numerous times you know when भाई साहब um, एम्बाप्पे जो हैं वो नेमार और मेसी के साथ जब मिल के खेलते हैं तो he scores lot and lot of goals. But भाई साहब we have often also seen कि भाई साहब जब ना पीएसजी टॉप हो जाती है, जब पीएसजी दो गोल तीन नील अप रहती है एंड एम्बाप्पे को ऐसा एक चांस मिलता है where he has to choose between shooting और भाई साहब giving passing, he obviously chooses passing, sorry काश वो होता, he obviously chooses shooting because he knows कि मेरे को गोल मारना है, मेरे को भाई टीम शीट में ऊपर आना है, मेरे को गोल टैलीज बढ़ाना है, I need to make a bigger name of myself, क्योंकि नेमार मेसी का तो नाम पहले से बना हुआ है। तो वहाँ पे उसका सेल्फिश नेचर नज़र आता है, बट it only happens जब दो नील तीन नील पीएसजी अप रहती है। Now that will cost them some matches दो, क्योंकि हमने देखा जैसे Real madrid जैसी टीम है भाई, वो आप दो नील भले अप रहो, they will come back, वो वो हमेशा टेंड करते हैं कम बैक करने को ना। पिछले सीजन Real madrid के गेम्स देख लो तुम, पहला लैग कुछ और रहता है, दूसरा लैग में तो भाई वो अलग ही नज़र आते हैं। तो उन सब गेम्स में एक दो गोल भी जो है वो मैटर कर जाते हैं। एंड यहाँ पे जो है वो एम्बाप्पे को थोड़ा सोचना पड़ेगा, गैल्टियर से बात करनी पड़ेगी, सबको समझाना पड़ेगा इसको कि ठीक है छोटे, ठीक है तू एक आध अब थोड़ा सुधर रहा है। I will not से कि एम्बापे बिल्कुल नहीं सुधरा है, एम्बापे सुधरा है for you know first and second goal. पहले पहले तो लड़का पहले गोल में भी नाटक करता था, लेकिन अब जो है वो दूसरे तीसरे से नाटक करता है। लेकिन उसको समझाना पड़ेगा कि देख भाई ये नाटक तेरे को पूरा छोड़ना ही पड़ेगा अगर तू चाहता है कि PSG UCL जीते, क्योंकि एट दी एंड जब तू ट्रांसफर लेने जाएगा तो ज़्यादा समय नहीं है कि भाई साहब कि एम्बापे के पर्सनल जो है वो एबिलिटीज़ को देख करके ट्रांसफ़र जो है वो कंडक्ट किया जाए, आपकी विनिंग्स को भी देखा जाएगा, आपके विनिंग्स को भी काउंट किया जाएगा। अगर तेरे को बैलन डॉर जीतना है तो उसके लिए PSG को UCL जीतना पड़ेगा, तब तू बैलन डॉर जीतेगा, ऐसे ही नहीं जीत सकता। तो ये सब बातें जब एम्बापे को समझ में आएंगी जो है तब जो है वो एम्बापे का दिमाग खुलेगा और एम्बापे जो है वो पासेस वगैरह करेंगे। बट हाँ थोड़ा सा दिखा Mbappe Selfish वाला कहानी। एनीवेज टॉकिंग अबाउट भाई साहब the second game Man City versus Sevilla, I told you it will be a thrashing because we already have seen Sevilla performing. वो चाहे उनके होम ग्राउंड में होगा, वो चाहे उनके अवे के ग्राउंड में हो गया, they have lost couple of important players particularly in defence. And मैंने प्रीव्यू में कहा था तुमको कि उनका जो एक मार्काओ करके डिफेंडर जो उन्होंने लेके आया जूल्स कुंडे, और उसको जो है वो रिप्लेस करने के लिए वो भी इंजर्ड हो गया। तो भाई साहब it's just catastrophic circumstances in भाई साहब सेविया का stadium. I can say each and every fan look devastated. वो बार्सिलोना के गेम ही के बारे में हम क्यों ना बात करें, सभी फैंस जो है वो काफ़ी नाराज़ भी नजर आ रहे थे। ना I really don't know what will happen to Lopetegui, but Lopetegui की गलती नहीं है बीइंग वेरी ऑनेस्ट, है ना, क्योंकि यार किस्मत भी देखो बंदे की, बार्सिलोना और मैन सिटी को भिड़ रहा है अभी दो तीन दिन के जो है वो टाइम फ्रेम में। It will be very hard for some manager you know to play Barcelona and then Man City ऐसे कंसेक्यूटिवली, और that too having an injured squad. तो मेरे ख्याल से सेविया के जो है वो मैनेजर्स को सोचना समझना चाहिए इस चीज़ को लेकर के, because that manager is really good. बाकी talking about the game obviously यार there were couple of goals. Kevin De Bruyne आँख बंद करके पास डाल देते हैं भैया बॉक्स में, एंड हालैंड आसपास रहता है वो फिनिश कर देता है। There were couple of goals, Haaland का दो गोल था, एक फिल फोडन का गोल था, it was just incredible goal from Phil Foden भाई, आ, बहुत कंपोज्ड प्लेयर लगता है being very honest. And then एक हमको रूबन डियाज का भी गोल देखने को मिला एकदम near the post tap in type सा। तो मैन सिटी फोर नील अप थी मेरे ख्याल से, and that game was really good यार। मतलब हमको वही सिटी के टिपिकल प्ले, केविन डी ब्रुयना का बहुत अच्छा composure and passing, although Kevin De Bruyne मेरे को थोड़ा सा थका हुआ नजर आया सेकंड हाफ में, बट I guess उसको रेस्ट चाहिए भाई, बहुत सारे गेम्स जो है वो लगातार खेला है फिर केविन डी ब्रुयना। बाकी टॉकिंग अबाउट हालैंड यार, हालैंड ने फिर से एक रिकॉर्ड जो है वो स्मैश कर दिया है, the youngest player to score thirty five नहीं थर्टी फाइव गोल्स तो ये एम्बापे ने जो है वो किया, youngest player to score twenty five goals in UCL competition मेरे ख्याल से। तो it's very incredible of Haaland यार, हालैंड गजब का प्लेयर है ना। मैं you know सभी ऑपोजिशन के मैनेजर्स को सोचना चाहिए कि हालैंड को कैसे रोकें, but I know the plan कि हालैंड को कैसे रोकना है, but I will tell the plan जब बार्सिलोना का गेम होगा मैन सिटी के खिलाफ, तभी बताऊंगा, पहले नहीं बताऊंगा, ठीक है। एनीवेज टॉकिंग अबाउट भाई साहब the third game Real Madrid versus Celtic, so we also that contrasting भाई साहब प्ले ऑफ Real Madrid. पहले हाफ में Real Madrid was looking very choky, midfield काम नहीं कर रहा था, सेल्टिक प्रेस कर रही थी एंड सेल्टिक चढ़ रही थी Real Madrid के ऊपर। लिटरली मैंने थोड़ा मोड़ा देखा इधर उधर। सेकंड हाफ, फर्स्ट हाफ देखने के बाद I thought this game will be ending in a draw, मैं क्या ही देखूं करके, but then I woke up and saw the result. Vinicius Junior का एक गोल, हालैंड का एक गोल, एंड भाई साहब क्या ही गोल है। Now the reason why I say कि हालैंड और एम्बाप्पे से पहले विनीशियस जूनियर जो है वो बैलन डॉर जीतेगा, because I see Real Madrid winning more trophies than Man City, है ना। Um, और वहाँ पे विनीशियस का कंट्रीब्यूशन को देखा जाएगा, असिस्ट और गोल दोनों को देखा जाएगा। एम्बाप्पे तो गेम कर लेता है अपने साथ, like he is a very brilliant player, but game कर देता है अपने साथ, और उसके चलते कहीं कह सकते हो कि पीएसजी सफ़र कर जाती है थोड़ा सा और वो मेजर ट्रॉफीज नहीं जीत पाते। On the other hand Vinicius Junior help भी करता है, गोल भी मारता है एंड इनकी टीम जीत भी जाती है। तो ये एक चीज़ जो है वो विनीशियस की जो है वो फेवर में होगा। But Eden Hazard coming off the bench and scoring a goal, incredible thing which we would like to see. But we all know Eden Hazard भैया वर्ल्ड कप में ही जो है वो खेलेंगे, Real Madrid में तो तुमको कम ही देखने को मिलेंगे वो। एनीवे सो या Real Madrid का वो यार दोगलापन वाला नेचर सारा पहला हाफ दिखा करके ऐसा फील करा देते हैं कि कुछ करने नहीं वाले हैं और सेकंड हाफ में साले लोग जीत जाते हैं। <laughs> लेकिन यार इनक्रेडिबल टीम है भाई Real Madrid, you know you just can not write them off of any competition I can say. And ये जो फाइटिंग स्पिरिट है Real Madrid की टीम का, वो सब चाहते हैं यार कि उनकी टीम के पास भी हो। तो दिस इज़ वन थिंग जिसके ऊपर जो है वो सभी को ध्यान देना चाहिए, सभी को पढ़ना चाहिए, सभी को सीखना चाहिए Real Madrid से कि कैसे फाइटिंग स्पिरिट लेकर के आना चाहिए और कैसे एक टीम प्ले होता है। पता Real Madrid में I do not see any individual player playing for their own individual stuff. Like पिछले सीजन में Benzema was not playing for his individualness. We have seen you know Benzema giving balls to Vinicius, feeding balls to Vinicius and Vinicius feeding balls to Benzema. And यही इसी के चलते आप ट्रॉफीज जीतते हो, चाहे इंडिविजुअल हो गई वो चाहे कंबाइंड ट्रॉफी हो गई। पिछले सीज़न यूसीएल वगैरह जो है वो लालीगा सब उठाई भाई Real Madrid. प्लस भाई साहब बैलन डॉर के लिए अब जो है वो बेंजेमा है भी, क्यों है? क्योंकि ऑब्वियसली उन्होंने कंबाइंड गेम खेला, तो वही कंबाइंड गेम एम्बाप्पे भी खेलें भाई, तभी जो है वो मज़ा आएगा। बट एनीवेज मज़ा आया गेम देख करके पहला मैच डे। एंड जो हमने जो है वो एक टिपिकल मैं ये कह सकता हूँ um, एक वो चल रहा था कि ये ये टीम जीतेगी, वो सब टीम जीती है लगभग चेल्सी को छोड़ करके। बट अब इसी से मेरे को डर लगता है, पता जब पहले दिन बड़े टीम्स जीत जाते हैं ना, तो दूसरे दिन बड़े टीम्स हारते हैं, एंड दूसरे दिन बड़े टीम का गेम है बार्सिलोना का। I really hope so Barcelona wins कल का गेम, एंड जो बाकी सब टीम होंगी वो हारेंगे, क्योंकि एक टीम जीतती है सेकंड डे से और बाकी सब टीम हारती है। बड़ी टीम्स के बारे में बात कर रहा हूँ। सो लेट्स सी क्या होता है। बट अभी तुरंत जो है वो बार्सिलोना वर्सेस विक्टोरिया का तुमको जो है वो प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। एनीवेज, नेक्स्ट वीडियो हम आशीष के सेंड बैठ कर पीस विस्कर बारसा जय हिंद।